Hello dear students, welcome back to my channel physics SPC CBSE board 2024 का क्वेश्चन नंबर 5। अ 10 सेंटीमीटर, इस पर ध्यान दीजिए, centimetre long wire lies along Y axis, it carries a current 1 ampere है, पॉजिटिव वाई डायरेक्शन है ना। The magnetic field B vector 5, ये कंपोनेंट दे रखा है इसका, ये वाई कंपोनेंट है और ये जेड कंपोनेंट है magnetic field का। इस पर ध्यान दीजिए, मिली टेस्ला है, ये भी मिली टेस्ला है, इस पर भी ध्यान दीजिए। और ये जे कैप मतलब वाई कंपोनेंट है और के कैप मतलब जेड कंपोनेंट है। In the region the force on wire is, चार चॉइस दे रखे हैं। तो सबसे पहले फिगर बनाइए आप, कि फिगर में आप ऐसे बना सकते हो कि ऐसे ऐसे बना लो कि ये आपका एक्स axis है, ये आपका वाई axis है, और इसमें एक लॉन्ग वायर रखा है ऐसे वाई axis के अलोंग, ऐसे बेटा, है ना। और ये लॉन्ग वायर है आपका जिसकी लंबाई एल बराबर 10 सेंटीमीटर है, है ना। तो 10 इंटू टेन की पावर माइनस के 2 मीटर, संग के संग चेंज करो। और इसमें करंट फ्लो कर रहा है पॉजिटिव वाई axis में कितना कितना 1 एम्पियर। और यहाँ पे जो magnetic field है वो वेक्टर फॉर्म में दे रखा है, तो वेक्टर में ही रहने दो, पर उसे ऐसे लिख लो, B vector equal to five into ten की पावर माइनस के 3 टेस्ला जे कैप और माइनस का 8 इंटू टेन की पावर माइनस के 3 के कैप टेस्ला। टेन पावर के 3 कॉमन ले लो, 5 J cap minus 8 K cap common ले लो 10 की पावर 3। इतना टेस्ला में निकाल लिया अपने magnetic field बेटा, ठीक है। अब करंट जैसे दे रखा है तो मैग्नेटिक फोर्स पूछा है, तो देखो मैग्नेटिक फोर्स का जो फॉर्मूला होता है F M current carrying wire पर, ये होता है I L vector cross B vector. Magnitude में लिखते तो एफ बराबर लिखते I L B sine theta, ऐसे। यहाँ पर theta angle between L and B होता है। अच्छा, अब एल क्रॉस बी से करेंगे तो ज़्यादा इजी रहेगा, इससे करेंगे वेक्टर फॉर्म में क्योंकि magnetic field वेक्टर दे रखा है, तो कर लो इससे, इससे कर ले। तो आई की वैल्यू तो हमें 1 एम्पियर दे रखी है, एल वेक्टर चाहिए होगा, तो जानते हो एल एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसकी डायरेक्शन वही मानते हैं जो करंट के डायरेक्शन है। एल वेक्टर की डायरेक्शन द्वारा सुनिए, एल वेक्टर की डायरेक्शन कंसीडर वही करेंगे जो करंट की डायरेक्शन है, है ना। करंट के अलोंग होता है एल वेक्टर की डायरेक्शन। तो एल वेक्टर आई की डायरेक्शन तो किधर के है, वाई axis में, तो ये that means Y axis में यूनिट वेक्टर होता है जे कैप, तो इसे लिख सकते हैं एल, ये तो मैग्नीट्यूड हो गया इसका, और ये जे कैप इसकी डायरेक्शन हो गई। ये हमारा जे कैप इस वेक्टर की डायरेक्शन को बताता है, इन दोनों की डायरेक्शन सेम होनी चाहिए बेटा।
और एल वेक्टर की डायरेक्शन किधर है, अलॉन्ग वाई axis, क्योंकि करंट की डायरेक्शन है, इसीलिए मैंने ऐसा लिखा है। इसलिए ऐसे लिख सकते हैं टेन इंटू टेन की पावर माइनस के two J cap, value put कर दो, आई की वैल्यू एक एम्पियर, ब्रैकेट लगा लो, इसकी वैल्यू टेन इंटू टेन की पावर माइनस के टू जे कैप, क्रॉस लगा लो, इसकी value five J cap minus eight K cap into ten की पावर माइनस के थ्री। ये अब एक बात आपको मालूम होना चाहिए कि अगर हम J cap cross J cap करते हैं तो ये जीरो आता है, क्योंकि जे का सेल्फ के साथ जे से करेंगे क्रॉस प्रोडक्ट तो साइन जीरो, साइन जीरो की वैल्यू होती है जीरो, इसलिए जीरो हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर इसका मल्टीप्लाई इस पूरे में करो पहले आप, तो देखो टेन की पावर माइनस के टू और टेन की पावर माइनस के थ्री को बिल्कुल अलग कर लो पहले आप, ऐसे लिख लो इसको, और एक यहाँ पे तो एक है तो, तो खत्म ही हो गया, ten J cap cross five J cap minus eight K cap ऐसे, और ये टेन की पावर दोनों का मल्टीप्लाई है, पावर को अलग कर लो माइनस के फाइव। ठीक है सर, अब मल्टीप्लाई कर लो, तो इसका इसमें मल्टीप्लाई करेंगे तो पचास J cap cross J cap आएगा, minus eighty J cap cross K cap आएगा। उल्टा मत कर देना, जे पहले है तो जे पहले ही आएगा, ठीक है, इतना, और टेन की पावर आपका माइनस के फाइव। अब J cap cross J cap तो जीरो होता है, और ये जे क्रॉस के परपेंडिकुलर है तो उसको निकालने के लिए एक सर्कल बनाया बनाया हुआ आपने इलेवेंथ में, है ना, वेक्टर वाले चैप्टर में, ऐसे इसको आई बना लो, इसको जे बना लो, एरो पे ध्यान दो, आई जे के की तरफ एरो होता है, आई जे के। अब जे क्रॉस के करना है तो शॉर्टेस्ट पाथ से जे से के की तरफ जाओ आप, तो शॉर्टेस्ट पाथ से जे से के की तरफ जा रहे हैं, ये एरो की डायरेक्शन में चल रहा है देखो, इसलिए आई कैप आएगा, तो J cross K cap is equal to I cap. तो ये तो हो जाएगा आपका जीरो। जे से के की तरफ जाओ शॉर्टेस्ट पाथ से, अगर इस एरो की डायरेक्शन में ही घूमो तो ये आता है बचा हुआ प्लस का आई, और एरो के अपोजिट डायरेक्शन में घूमते तो माइनस का आता। जैसे अगर मैं क्या लिखता के क्रॉस जे, तो मैं के से जे की तरफ घूमता ऐसे, तो अब अपोजिट घूम रहा हूं इस एरो के, इसीलिए माइनस का आई कैप आता। तो इस समय तो ये वाला नहीं है, ये है, इसीलिए माइनस के एट्टी कितना आपका एट्टी आई कैप, और इसे लिख लो ऐसे टेन की पावर माइनस के टू और टेन की पावर माइनस के थ्री। अभी बताता हूँ क्यों लिखा है इसको, दोबारा से ऐसे लिख लिया। तो माइनस का इस इसको तो नीचे ले आओ, अस्सी बटे सौ आई कैप, और इसको ऐसे रहने दो माइनस के थ्री न्यूटन में आया, जीरो से जीरो काट दो, ये हो जाएगा माइनस का पॉइंट एट इंटू टेन की पावर माइनस के थ्री न्यूटन और ये आई कैप। अब इसे लिख सकते हैं मिली न्यूटन, एक मिली न्यूटन में टेन की पावर माइनस के थ्री न्यूटन होते हैं, तो माइनस का पॉइंट एट मिली न्यूटन ऐसे और ये आई कैप मिली न्यूटन में दे रखा answer, milli newton milli newton milli newton milli newton, इसीलिए चेंज किया मैंने। तो आपको कौन सा आंसर है देखो, point eight milli newton I cap और माइनस में, तो ये बी चॉइस हो गया। पढ़ते रहिए और खुश रहिए।